ज्यादा तर लोग त्रिफला इस्तेमाल करते हैं। करिए बहुत अच्छा है। लेकिन मात्रा ध्यान रखिए। हम क्या करते हैं, कि हर वहीडा, आवला तीनों बरावर मात्रा में मिलाके त्रिफला बनाते हैं। वो कहते हैं कि ये उतना उप्योगी नहीं है। और हमने करके भी देखा, वो कहते हैं कि त्रिफला सबसे अच्छा होता है एक, दो, तीन की अनुपात में, पहला है हर, हरडे, एक अनुपात, दूसरा है बहेडा, दो अनुपात, और तीसरा है आवला, तीन अनुपात, अब इसको मात्रा में कहूं, अगर त्रिफला बनाना है तो हरडे लेना 100 गराम, बहेडा लेना 200 गराम, और आवला लेना 300 गराम, तो ये 100, 200, 300 गराम की मात्रा में, आप जो त्रिफला चून तयार करेंगे, वो कहते हैं, ये अद्वुत है, वात, पित, कफ, तीनों का नाश करता है, तीनों का, अब वात, पित, कफ, तीनों से आप अगर ग्रसित हैं तो आप त्रिफला जरूर लीजिए कैसे लाएं त्रिफला लेने के दो नियम बताए उनों ने एक रात को और एक सवेरे सवेरे का नियम उनका ये है कि सवेरे सवेरे अगर त्रिफला खाएं तो गुड के साथ नहीं तो शहद के साथ गुड या शहद वैसे ही आप तरह कर लीजे जैन हैं तो गुड अजैन हैं तो शेर तो सवेरे का त्रिफला खाएं तो गुड या शहद के साथ रात का त्रिफला खाएं तो दूद के साथ या गरम पानी के साथ त्रिफला तो एक ही है ना सवेरे भी त्रिफला ही खा रहा है रात को भी लेकिन बागवट्टी जी कहते हैं असर अलग अलग है दोनों के रात को जो आप त्रिफला खाएंगे दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये त्रिफला रेचक है रेचक शब दुनों ने इस्तेमाल रेचक माने पेट को साफ करने वाला बड़ी आथ की सफाई करने वाला शरीर के सब अंगों की सफाई करने वाला जाडू लगाने वाला जो व्यक्ती वो रेचक तो कहते हैं रात को अगर त्रिफला आप ले रहे हैं दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये रेचक है, माने ये एक ही काम सबसे जादा करेगा, कि आपकी कबजियत मिटा देगा, कितनी भी पुरानी कबजियत है मिटा देगा, 40 साल पुरानी भी मिटा देगा, रात को, और जो दिन को त्रिफला खाया सबेरे, गुड के साथ, तो वो कहते हैं ये पोशक है, एक शब्द है रेचक और एक है पोशक, पोशक माने शरीर को जो कुछ चाहिए, विटेमिन C चाहिए, विटेमिन A चाहिए, विटेमिन D चाहिए, या विटेमिन K चाहिए, या कोई विटेमिन चाहिए, या हमें माइक्रो न्यूट्रेंट्स चाहिए शरीर को, केल्शियम चाह तो त्रिफला सवेरे खाना और शरीर में आप मानते हैं कि हमारी कबजियत ठीक करने के लिए तो त्रिफला रात को खाना दोनों समय के त्रिफले में बिल्कुल अलग तरह के परिणाम आते हैं तो जो कहें हम तो स्वस्थ हैं जी तो सवेरे ही त्रिफला खाऊ स्वस्थ हैं कि और जो कुछ बीमारियां है आपको तो रात को में ठीक है तो तीन महीने लगाता खाने के बाद थोड़े दिन चोड़ देना सकते है घृत पूरोने क्ष़णी नब्वद को हनचो देना मैं अज़ने फिर अगले तीन महीने का लिए फिर पंदर